राम राम दोस्तों अब एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। मार्केट में गिरावट की पॉसिबिलिटी और भी हो सकती है, और भी मार्केट गिर सकता है, कितना गिरेगा वो भी देखेंगे, फिबोनाची के अकॉर्डिंग भी समझने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ हम कुछ एनालिसिस में बदलाव कर रहे हैं। हम यहाँ पे पिवट पॉइंट भी देखेंगे, बोलिंजर बैंड भी देखेंगे, आरएसआई भी देखेंगे, प्राइस एक्शन को भी समझने की कोशिश करेंगे और लास्ट में कुछ पैटर्न जो बन रहे होंगे उनका भी मैं आपके साथ डिस्कशन करने की कोशिश करूंगा। सारी चीजों को हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। आइए सिचुएशन को समझते हैं। जैसे कि आप देखें, ये एक जो मोमेंटम मिला है ये काफी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी बनी थी, क्योंकि मार्केट ने यहीं पे आपका क्या था, आपका इसी एरिया पे प्रीवियस डे लो था, यहां पे प्रीवियस डे क्लोजिंग थी, इनका ब्रेकआउट देने की कोशिश की गई, लेकिन यहां पे मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके आपको एक रिवर्सल दिखाया और सीधे सीधे ट्रेडिंग डे लो का मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया। तो आपके लिए एक सीधे सीधे सेटअप बना ट्रेडिंग डे लो के ब्रेकडाउन वाला। सिर्फ इतना ही नहीं, जितने लोगों ने स्कैल्पिंग का भी कोर्स किया होगा उन्हें भी मार्केट में बहुत ही अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। अभी मैं आपको दिखाता हूं, मैं एक इंडिकेटर लगा लेता हूं, इंडिकेटर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूं EMA वाला, बल्कि दो लगा लेते हैं। एक यहाँ पे सेटिंग चेंज कर लेता हूँ थोड़ी सी, कलर इसका कर देता हूँ मैं ब्लैक। ओके, यहाँ पे देखिए कितनी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिली है। एंगल भी है, रिजेक्शन भी है, ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन भी है, मोमेंटम भी काफी बेहतरीन है। एक मोमेंटम देखो, स्कैल्पिंग में इतना मोमेंटम भी बहुत होता है। अगर आप परसेंटेज वाइज बात करेंगे तो इतना मोमेंटम भी बहुत होता है। यहां पे आपको एक मोमेंटम मिला, देखो छोटे छोटे मोमेंटम भी अगर आपको 2-3 कैंडल आपकी डायरेक्शन में मिल जाए और आप स्कैल्पिंग कर रहे हो तो उस तरह के मोमेंटम मोर देन सफिशिएंट होते हैं। तो इसलिए मैं आपसे सजेस्ट कर रहा हूं कि जो 75% का ऑफर चल रहा था स्कैल्पिंग कोर्स पे और इंट्राडे कोर्स पे भी, 3 दिन बाद वो ऑफर खत्म कर दिया जाएगा। छुट्टियां है, छुट्टियों का बेनिफिट उठाइए, अपनी लर्निंग को स्ट्रॉन्ग कीजिए। जैसे ही आप एप्लीकेशन पे जाएंगे नीचे वहां पे आपको दिखाई दे जाएगा 75% का ऑफ। फिर मैं इसे घटा के 50% पे या 40% पे ले जाऊंगा। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये ऑफर जब तक है इसका बेनिफिट उठा लीजिए। अब हम यहाँ पे आते हैं और पिवट पॉइंट से भी समझेंगे, लेकिन पहले बोलिंजर बैंड से मैं आपको कुछ चीजें समझाना चाहता हूं। यहाँ पे मैं आपको एक बात हमेशा कहता हूं एक छोटे टाइम फ्रेम पे भले ही मार्केट में एक नेगेटिव सिनेरियो बन चुका हो, फिर से ध्यान से समझो, एक छोटे टाइम फ्रेम पे भले ही मार्केट में एक नेगेटिव सिनेरियो बन चुका हो, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता कि मार्केट में एक नेगेटिव मोमेंटम हो चुका है। हाँ, हम एक डिस्कशन जरूर कर रहे थे। हम डिस्कशन क्या कर रहे थे मैं आपको बता दूं, हम डिस्कशन ये कर रहे थे कि मार्केट में एक रिट्रेसमेंट की जरूरत है। अगर 25,000 तक मार्केट रिट्रेसमेंट दे देता है तो बहुत अच्छा है, लेकिन मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दे दिया और भी नेगेटिव मोमेंटम देखने की पॉसिबिलिटी मार्केट में नजर आ रही है। हो सकता है मंडे को भी आपको गिरावट देखने को मिले, लेकिन यहीं पे मैं आपको फिबोनाची लगा के दिखाऊंगा कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट नीचे की तरफ कहां हो सकती है, कहां तक रिट्रेसमेंट का एक रोल आ सकता है। लेकिन उससे पहले यहां पे आ जाइए। अगर आप 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं, बोलिंजर बैंड को देखते हैं, तो ये नैरो होना शुरू हो गया है। पहली चीज नोट करो, यानी कि ये साइडवेज होने की ज्यादा पॉसिबिलिटी है। दूसरी चीज नोट करो, जो RSI है ये वीक दिखाई दे रहा है। हालांकि लास्ट में आपको ये दिखाई दे रहा होगा कि मार्केट में एक मोमेंटम आया है, एक पॉजिटिव सिनेरियो की तरफ जा रहा है। नहीं, हम इसे पॉजिटिव सिनेरियो की तरफ या स्ट्रॉन्ग नहीं मान के चलेंगे, क्योंकि अगर मंडे को गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, जो कि प्रोबेबिलिटी नजर आ रही है, या साइडवेज ओपनिंग भी हो जाती है, तो ये फिर से आपको वीक होता हुआ दिखाई दे जाएगा। इवन ये 30 से नीचे भी आता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। समझ में आ गया? लेकिन अगर हम टाइम फ्रेम चेंज कर दे तो सच्चाई हमें थोड़ी सी वहां पे नजर आएगी। अगर आपका बैंक nifty वाला याद हो, वहां पे हमने क्या देखा था? वहां पे हमने ये देखा था कि मिडिल बैंड का ब्रेकडाउन मिल चुका है, लेकिन nifty 50 में मिडिल बैंड का ब्रेकडाउन नहीं मिला है, ये मिडिल बैंड पर सपोर्ट ले रहा है। समझ में आ गया? तो अगर मंडे को गैप डाउन ओपनिंग मिलती है या फिर नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है तो मिडिल बैंड का आपको ब्रेकडाउन मिल जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, अगर क्लोजिंग भी नीचे मिल गई फिर मार्केट कहीं ना कहीं लोअर बैंड तक जाने की कोशिश करेगा, तो आपके पास एक बहुत बेहतरीन एरिया हो जाएगा। या फिर मोटा मोटा आप समझे कि जो इस एरिया में जो ये सपोर्ट जोन मार्केट ने बनाया हुआ था, जब 3 दिन में ही मार्केट इतना गिर गया था, उस सिचुएशन पे जो ये सपोर्ट जोन बनाया था अराउंड 24,000 के अराउंड, तो सपोर्ट की पॉसिबिलिटी इस एरिया में हो जाएगी, क्योंकि लोअर बैंड भी आपको इस एरिया में दिखाई दे रहा है। दूसरी चीज, अगर बड़े टाइम फ्रेम पे देखिए, RSI negative जरूर आपको दिखाई दे रहा है या वीकनेस जरूर शो कर रहा है, लेकिन इतना वीक नहीं है। वीक हम इसे तब मानेंगे जब ये 30 से नीचे चला जाएगा तब इसे पूरी तरीके से वीकनेस में आपको समझना पड़ेगा कि अब वीकनेस की प्रोबेबिलिटी है। हाँ, अगर 50 से नीचे जाता है तो आप नेगेटिव सिनेरियो का कुछ प्लान कर सकते हैं, लेकिन बेहतर प्लानिंग तब रहेगी जब ये 30 से नीचे चला जाएगा, तब आपको और भी ज्यादा नेगेटिव मोमेंटम इसमें देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपनिंग देके रिकवरी करने की कोशिश करता है तो उस सिचुएशन पे मार्केट इस मिडिल बैंड से ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है तो फिर प्रोबेबिलिटी ये हो जाएगी कि मार्केट यही प्राइस एक्शन बनाने की कोशिश कर रहा है और RSI भी तुरंत स्ट्रॉन्ग जोन में जाने की कोशिश करेगा। ज्यादा स्ट्रॉन्ग आप तब मानेंगे जब ये 70 का ब्रेकआउट देके आपको ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाएगा। समझ में आ गई? आइए मैं आपको एक चीज और दिखाता हूं। टाइम फ्रेम अगर मैं चेंज कर दूं, 1 मंथ के टाइम फ्रेम पे अगर आप सिनेरियोज को समझने की कोशिश करेंगे, ओके एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट रुक जाओ भाई, RSI लगा लेता हूं मैं, RSI relative strength index इसे हटा दो। ओके यस, 1 मंथ के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखने की कोशिश करेंगे अभी भी ये अपर बैंड के पास में ही बना हुआ है और RSI बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग आपको दिखाई दे रहा है, वीकनेस है नहीं। देखो 1 मंथ पे कोई वीकनेस नजर नहीं आ रही है, 1 डे पे भी इतनी ज्यादा वीकनेस नहीं दिखाई दे रही है। हाँ वीकनेस है, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको दोनों जगह वीकनेस दिखाई दे रही है, बोलिंजर बैंड पे भी और RSI पे भी। यानी कि एक छोटे टाइम फ्रेम पे नेगेटिव सिनेरियो बना है, लेकिन एक बड़े टाइम फ्रेम पे अभी भी मार्केट स्ट्रांग है। यानी कि हो सकता है ये रिट्रेसमेंट करके फिर से बाउंस करने की कोशिश करे। कंक्लूजन ये निकलता है। समझ में आ गई आपको बात अच्छे तरीके से? आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूं यहां पे। यहां पे हम एक तो मैं आपको लगा के दिखाऊंगा फिबोनाची, क्योंकि इसकी मदद से हम समझेंगे कि मार्केट में क्या क्या सिनेरियो बन सकता है, रिट्रेसमेंट कहां तक बन सकता है। मैंने लो पकड़ा और हाई पकड़ लिया, राइट। ओके, लो पकड़ लिया मैंने और हाई। ओके, कुछ लाइनें भी ड्रॉ करता हूं दोस्तों। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे बताइए एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है इस तरह के कंटेंट में। और कुछ नया या मेरे सेटअप या मेरी स्ट्रेटजी सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। 75% का ऑफ चल रहा है, 3 दिन बाद ऑफर खत्म हो जाएगा।
आइए सिचुएशन समझते हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं, हम पहले प्लान कर रहे थे कि मार्केट कम से कम यहां तक रिट्रेसमेंट दिखाई, यानी कि 25,000 तक के जोन तक, ठीक है, यही तो प्लान कर रहे थे हम कि भाई मार्केट में एक मोमेंटम आए और मार्केट अगर यहां तक रिट्रेसमेंट दिखा के बाउंस कर जाए तो बहुत बेहतरीन प्राइस एक्शन मिल जाएगा और फिर से आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन मार्केट ने कमाल ही कर दिया है, मार्केट ने सीधे रिट्रेसमेंट दिखा दिया है अभी 0.382 तक, यानी कि 24,790 तक मार्केट रिट्रेसमेंट दिखा चुका है। तो पहले सपोर्ट की तो आपके लिए पॉसिबिलिटी यही रहेगी। अगर गैप डाउन ओपनिंग हो गई तो इस सिचुएशन पे मार्केट इसका भी ब्रेकडाउन दे देगा। तो उस सिचुएशन पे हमारे लिए जो अगले रिट्रेसमेंट की जो सपोर्ट की पॉसिबिलिटी रहेगी वो 0.5 और 0.618 रहेगी, यानी कि क्या रहेगा 24,620 और 24,445, ये दो रहेगी। ये क्या होगा 0.618 और ये क्या होगा 0.5, यानी कि ये दो अभी भी जब तक मार्केट इनसे ऊपर है हमारे मन में यही रहेगा कि मार्केट एक मोमेंटम दे रहा था, कुछ रिट्रेसमेंट प्लान करके मार्केट बाउंस कर सकता है, बाउंस बैक कर सकता है। लेकिन अगर मार्केट 24,445 का ब्रेकडाउन दे देता है, यानी कि 0.618 का ब्रेकडाउन दे देता है, फिर मार्केट में जो अगस्त का ये डे लो लगा है, मार्केट इसकी रिस्पेक्ट करने जा सकता है इस एरिया में, यानी कि 24,000 तक मार्केट आपको जाता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि फिर हाई प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी कि मार्केट इसी ट्रेंड में जाने की कोशिश करेगा या अपने ट्रेंड को चेंज करने की कोशिश करेगा। समझ में आ गई आपको बात? क्लियर हो गया ना कॉन्सेप्ट मैंने क्या समझा? इसे दोबारा से देख लेना क्योंकि ये सबसे ज्यादा जरूरी और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज थी इस वीडियो की। मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करता हूं। मेन फोकस आपका दो जगह होना चाहिए, 24,620 और 24,445। अगर इनका ब्रेकडाउन मिल जाता है, खासकर 24,445 का अगर आपको ब्रेकडाउन मिल जाता है तो आपको और भी ज्यादा नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलेगा, यानी कि मार्केट कहीं ना कहीं 24,000 के एरिया में सपोर्ट लेने जा सकता है। यानी कि अगस्त का जो डे लो लगा हुआ है या अगस्त में जो लो लगा हुआ है मंथली, मार्केट उसकी रिस्पेक्ट करने वहां तक जा सकता है। समझ में आ गई? आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहां पे आप देखेंगे एक पैटर्न भी नजर आ रहा है। अगर गैप डाउन ओपनिंग मिली तो इस सपोर्ट जोन पे आपको नजर रखनी है। अगर मार्केट, चलो गैप डाउन ओपनिंग का बाद में डिस्कशन करेंगे, पहले डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो जैसे कि हम देख रहे हैं कि मार्केट पहले ही ऑलरेडी एक रेजिस्टेंस एरिया पे है, अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कहां रहेगा, 24,941 अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिला, जो दूसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है, उसका डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर हम दूसरे रेजिस्टेंस की बात करें, ये 25,034 पे हो सकता है। अगर मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दिया, जो तीसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है, ये 25,090 पे आपके लिए तीसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है। वहीं पे अगर nifty 50 में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, उस सिचुएशन पे जो पहले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है 24,755 पे हो सकती है। अगर मार्केट ने इसका भी ब्रेकडाउन दिया, जो दूसरे सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है ये 24,685 पे हो सकती है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला, जो तीसरे इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है ये 24,604 पे हो सकती है। लेकिन हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है गैप डाउन ओपनिंग। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, ध्यान से समझो, इस एरिया पे दो चीजें हैं। पहली प्रीवियस डे लो है आपका इस एरिया पे, दूसरा ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है इसका सपोर्ट भी इसी एरिया पे है। ध्यान से देखो, सपोर्ट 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 सपोर्ट, ये आपको दिखाई दे रहा है। अगर गैप डाउन ओपनिंग होती है इसी एरिया के पास जहां पे दो चीजें दिखाई दे रही है, तो हम ये देखेंगे अगर मार्केट ने बाउंस किया, बाउंस बैक करने की कोशिश करी, तो ये ट्रेंड को मार्केट इसी रेंज को फॉलो करने की कोशिश करेगा। तो उसके अकॉर्डिंग ऊपर की तरफ ये ट्रेंड लाइन भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा और प्रीवियस डे क्लोजिंग भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। यानी कि अगर यहां से आपको एक मोमेंटम मिलता है तो आप स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होके रिकवर करने की कोशिश करता है तो आपके लिए एक छोटी सी अपॉर्चुनिटी रहेगी प्रीवियस डे क्लोजिंग तक और इस ट्रेंड लाइन तक। लेकिन अगर दोनों का ब्रेकआउट मिल जाता है फिर आपको ऊपर की तरफ पता है आपके लिए रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटी कहां कहां है। समझ में आ गया। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग देके मार्केट ब्रेकडाउन दे देता है तो आपके लिए सेटअप बन जाएगा प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप। इसके अकॉर्डिंग आप अपनी एंट्री प्लान करेंगे, स्टॉप लॉस प्लान करेंगे, टारगेट डिसाइड करेंगे। नहीं जानते आप इस सेटअप के बारे में तो अभी 75% ऑफ चल रहा है इंट्राडे स्ट्रेटजीज पे। और अगर स्कैल्पिंग स्ट्रेटजीज भी सीखना चाहते हैं, क्योंकि जिस तरह का मार्केट चल रहा है उसमें स्कैल्पिंग स्ट्रेटजीज बहुत ज्यादा कारगर साबित हो रही है, तो उस सिचुएशन पे क्योंकि आप मोमेंटम में घुसते हैं, पकड़ते हैं, कुछ पॉइंट निकालते हैं और मार्केट से तुरंत ही एग्जिट कर जाते हैं। ना तो आपको ये देखना कि मार्केट में क्या न्यूज चल रही है, कैसे चल रही है, आपको कैंडल्स पे देखना है, सेटअप स्ट्रेटजीज पे काम करना होता है। मोमेंटम पकड़ो और निकलो।
पॉजिटिव न्यूज चल रही है उससे कोई फर्क नहीं पड़ना, नेगेटिव न्यूज चल रही है उससे कोई फर्क नहीं पड़ना, इसलिए उसमें भी मैंने 75% ऑफ कर रखा है, 3 दिन के लिए ही है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, स्कैल्पिंग कोर्स जरूर करना। अगर हम यहाँ पे बात करें, मार्केट ने दे दी आपको गैप अप ओपनिंग, उस सिचुएशन पे क्या करेंगे? जैसे कि यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग है और ये ट्रेंड लाइन है। ट्रेंड लाइन का रूल ये कहता है कि अगर मोमेंटम मिलता है जो पिछला रेजिस्टेंस है उससे ऊपर मार्केट चलना चाहिए, और यहीं पे आपका पिवट पॉइंट का भी रेजिस्टेंस है 24,941 का, यानी कि अगर गैप अप ओपनिंग का सिनेरियो बनता है तो आप इसी एरिया पे फोकस करेंगे कि मार्केट में देखो अगर फ्लैट ओपन होके या फिर गैप डाउन ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आया तो सिचुएशन बदल जाएगी एकदम से। फिर जो मैंने आपको पीछे बताया आप उसके अकॉर्डिंग चीजें प्लान करेंगे। लेकिन अगर गैप अप ओपनिंग देके मार्केट ब्रेकआउट देने की कोशिश करता है तो आप फिर इन सिचुएशन के अकॉर्डिंग प्लान करेंगे, आप इस एरिया पे फोकस रखेंगे 24,941। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, मुझे कमेंट करके बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना और ऑफर का फायदा उठाना। फिलहाल 75% ऑफ चल रहा है दोनों कोर्सेज पर, बेस्ट स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजीज पर भी और बेस्ट इंट्राडे स्ट्रेटेजीज पर भी। दोनों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे एप्लीकेशन में जाके, और 3 दिन बाद ये ऑफर खत्म कर दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।